Welcome friend to Asar Education podcast session. आज इस वीडियो में हम Asar Education के पॉडकास्ट सेशन में दुसाध समाज के विषय में बात करेंगे और आपको हम सोचने पे मजबूर कर देंगे कि किस प्रकार से एक सामाजिक गतिविधियां जो होती है, किस प्रकार से एक रक्षक, अंगरक्षक, स्तुति की योग्यता रखने वाला समाज दयनीय, दीनहीन, विवश, लाचार बना। ये इतिहास क्या है? इतिहास है एक समाज का, इतिहास है हमारे ही सनातन धर्म के मानने वाले एक ऐसे समाज का जिन्होंने लंबे समय से संघर्ष किया, भारतीय सनातन हिंदू परंपरा को रक्षा करने के लिए बहुत सारे प्रयास किए। कुछ लोग मानते हैं कि आरक्षण के ऊपर बहुत सारे लोग बात करते हैं कि आरक्षण मिलनी चाहिए, कुछ लोग कहते हैं आरक्षण नहीं मिलनी चाहिए। लेकिन जैसे कुछ बड़े शख्सियत हैं, यदि हम आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी का हाल का ही बयान को कोट करें तो उन्होंने कहा कि यदि वो 2000 सालों तक उनके साथ उत्पीड़न हुआ है, 2000 साल तक सामाजिक भेदभाव देश का इतिहास बना है, तो यह भी सही है कि 200 वर्ष तक जो अपर क्लास है वो भी कहीं ना कहीं जो लोअर क्लास है उनको आरक्षण प्रोवाइड करे। तो क्या विषमताओं का क्या ऐसा चीज है, ऐसी कौन सी बात है जिस वजह से इस तरह के बात समय समय पे निकलते रहते हैं? आज इस पॉडकास्ट सेशन में हम आपको यही समझाने वाले हैं। दोस्तों, दुसाध समाज के इतिहास से यदि हम इस पूरी सामाजिक व्यवस्था को समझने का कोशिश करें तो थोड़ा सा आसान हो जाता है और इसलिए ही हमने दुसाध समाज के इतिहास को एक उदाहरण के तौर पर आप सभी के समक्ष पेश करने का उम्मीद से आया हूं। दोस्तों, गया जी का मंदिर जो पितृ पूजा के लिए जाने जाते हैं और बिहार के गया में स्थित है, उन मंदिरों का जब मुगलों ने आक्रमण किया तो मुगलों ने उस मंदिर को विध्वंस करने का सोचा और विध्वंस करने के लिए अपने तमाम जो मुरीद ऐसे सेना थे उनको उन्होंने लगा दिया। लेकिन लगाते लगाते जो है ये भूल गए कि इस देश में बहुत सारे ऐसे समाज हैं जो सनातन हिंदू परंपरा को रक्षा करने के लिए किसी भी हद तक मर मिटने के लिए तैयार होते हैं। तो गहलोत वंशीय क्षत्रिय समाज जो मेवाड़ से संबंध रखते थे, जो राजस्थान में वास करते थे, उन लोगों को ये बात पता चला कि हमारे सनातन हिंदू परंपरा की संस्कृति को विध्वंस करने के लिए खिलजी जैसे लोग, बहुत सारे ऐसे औरंगजेब जैसे लोग जो है वो हमारे गया जी के मंदिर को विध्वंस करने का सोचा। और ऐसी एक कड़ी से, यही एक विचार से जो है वो ऐसे क्षत्रिय समाज जो राजस्थान में वास करते थे वो पलायन करके बिहार के गया जी के मंदिर के आसपास आके बसने लगे। और अब क्या था कि अब वो मंदिर की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी अपने हाथों में लेने का कोशिश किया और उस मंदिर को माना जाता है कि बचाने में उन लोग दुसाध समाज का बहुत बड़ा योगदान रहा। लेकिन समय बदलता गया और जब हमारा देश आजाद हुआ और आज़ादी से कुछ साल पहले तक जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो 200 साल तक ही हम लोगों के ऊपर जो है वो एक कॉलोनियल एम्पायर का फॉर्मेशन कर रखा था, उसके समय आते आते जो है उनकी दुसाध समाज पूरी तरीके से कमजोर पड़ गए थे, क्योंकि वो लड़ तो सकते थे लेकिन उस प्रकार की जो एक कूटनीति होती है वो उनके पास नहीं था। अर्थात हम कहें कि हमारे ही सनातन हिंदू परंपरा के कुछ लोग जो हैं उन्हें निचली जाति का टैगलाइन पहनाने लगा और पहनाते पहनाते जो है उनको पूरी ही जमीन से नीचे डाल दिया।
अब क्या था कि दुसाध समाज के लोग इसीलिए बिहार, यूपी, झारखंड अन्य जगहों पे फैलने लगे और वही गहलोत वंशीय क्षत्रिय जो है, और ये हम कोई प्रमाण के आधार पे आपके साथ बात करता हूं, जो प्रदीप का प्रदीप जो क्षत्रिय वंश को उजागर करता है, उनमें भी गहलोत वंशीय समाज में दुसाध का भी नाम आता है। तो ये लोग जो कुछ लोग कहते हैं कि दुसाध क्षत्रिय समाज नहीं है, तो पहले उनको वो उस पुस्तक को पढ़नी चाहिए और पढ़ने के बाद ही कुछ जो है वो समाज में मतभेद उत्पन्न करे। हम भी जो है वो अपर कास्ट से बिलोंग कर सकते हैं या आप भी, लेकिन हम सबकी एक जिम्मेदारी तो है कि अपने ही बंधुओं के साथ जो इस प्रकार की भेदभाव हुई है उसको कहीं ना कहीं हम लोग बात करें और उसको समझें। ऐसी जो एक क्रिटिकल माइंडसेट होती है उस माइंडसेट से बाहर निकले और अपने भाइयों को अपने से गले लगाने की जो है वो दरियादिली दिखाए। तो I hope so कि दुसाध समाज के इतिहास, संक्षिप्त इतिहास है, ये एक पॉडकास्ट वर्जन है। यदि आप लोग इसे अधिक से अधिक प्रेम देंगे तो हम फिर से नए एक डिटेल एनालिसिस के साथ आएंगे। तो दोस्तों, यदि हमारे पॉडकास्ट सेशन में आप नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा, ऐसा हम उम्मीद करते हैं। साथ ही यदि आप दुसाध या ऐसे पासवान समाज से बिलोंग करते हैं तो भी हमारे इस पॉडकास्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं आगे, तब तक के लिए have a nice day, take care and see you soon.